नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। उम्मीद है कि आपने प्रशांत सर का जो है पहला पार्ट में ये वीडियो देख लिया होगा, जिसमें प्रशांत सर ने लगभग आधा क्वेश्चन सॉल्व कर दिया है UPPCS Prelims का जो आज हुआ है, यानी 15 दिसंबर को। अब जो आधा पार्ट है, विशेषकर साइंस, इन्वायरमेंट और जो है बाकी चीज़ें जो है वो मैं इस पार्ट में आपको पूरा हल बताऊंगा, उसके बारे में जो है जो तर्क है, जो लॉजिक है उसके बारे में बताऊंगा। कुछ प्रश्नों में हालांकि संशय की स्थिति है क्योंकि पेपर का स्तर जो है अच्छा था, तो कुछ फैक्ट्स जो है इतनी जल्दी जो है ढूंढे नहीं मिल रहे हैं, लेकिन जहां पर संशय की स्थिति है वो भी बताऊंगा मैं आपको, और आप अपनी भी राय रख सकते हैं, लेकिन अपनी राय आप रखें। जब कोई क्वेश्चन को आप जो है बताएं तो उसके साथ में उसका तर्क जरूर बताएं जो है, जिससे हम उसको जब अगला वीडियो इसका बनाएंगे तो जिन क्वेश्चंस पे डाउट है उसको हम लोग जो है उसमें टेकअप कर लेंगे। तो मेरे पास डी सीरीज है, डी सीरीज जिनके पास होगा वो सीधे सीधे मिला सकते हैं, बाकी जो है क्वेश्चंस जिन लोगों ने पेपर दिया है उनको तो पूरा पूरा याद ही हो जाता है, तो आप जो है उस तरह से मिला। सबसे पहला क्वेश्चन जो है जो डी सीरीज में हमारे पास है, 10 number question, which are the following organism has white blood. तो वाइट ब्लड एक्चुअल में कुछ नहीं होता है, तिलचट्टे में या काकरोच में जो है कलरलेस ब्लड पाया जाता है, क्योंकि उसमें कोई भी हीमोग्लोबिन जैसा जो है या आरबीसी जैसी चीज़ नहीं होती है, तो कलरलेस ब्लड होने के कारण जो है उसको हम वाइट ब्लड भी कहते हैं। Nitrogen fixing bacteria makes combination of which cell of the roots of. तो जो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं बैक्टीरिया, वो किसके जो है जड़ों में पाए जाते हैं? दाल में, यानी जो पल्स फैमिली की या लेग्यूम्स जिसको हम कहते हैं, उन फसलों की जो है जड़ों में पाए जाते हैं, और वहीं पर जो है वो नोड्यूल्स बनाते हैं और उसके द्वारा जो है नाइट्रोजन फिक्सेशन का कार्य करते हैं। अब एक क्वेश्चन ये आया था, जब किसी साबुन के बुलबुले को आवेशित किया जाता है तो निम्न में से क्या घटित होता है? तो इसका जो है जो सबसे सही उत्तर है ये है त्रिज्या बढ़ जाएगी। त्रिज्या बढ़ जाएगी यानी उसका जो है रेडियस बढ़ जाएगा और बबल जो है एक्सपेंड हो जाएगा। यहाँ पर पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज की बात नहीं की गई है, यहाँ केवल चार्ज की बात की गई है, इसलिए उसका उत्तर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो 13 नंबर में जो है आप देख सकते हैं ऑक्सीटोसिन तो एक हार्मोन है, एस्पार्टेम जो है एक जो है कृत्रिम जो खासकर जो है मीठा मीठा स्वाद उत्पन्न करने वाला एक पदार्थ है और नियोप्रीन जो है जो है एक जो है स्पेशलाइज्ड रबड़ है। रेयान जो होता है एक कृत्रिम रेशा होता है जो कि रूपांतरित स्टार्च ना होके ये जो है हाइड्रोकार्बन्स यानी cellulose long chain of hydrocarbon से बनता है, इसलिए उसमें जो है यही वाला ऑप्शन जो है सुमेलित नहीं है। आगे चलते हैं, इसमें कौन सा एक प्रोटीन नहीं है? तो सबसे पहला ऑप्शन आप जो है देख सकते हैं कपास। कपास क्या है? कपास जो है प्रोटीन से ना बनके किससे बनता है? कार्बोहाइड्रेट से बनता है। तो कार्बोहाइड्रेट से बने होने के कारण जो है ये प्रोटीन नहीं है। अगला, थर्मस का जो फ्लास्क, थर्मस फ्लास्क जो होते हैं उसमें अगर कोई ठंडा पानी हम रख देते हैं तो ठंडा रहता है, गर्म रख देते हैं तो गर्म रहता है। तो इसके पीछे जो है कौन सी जो है घटनाएँ जो है विज्ञान की जिम्मेदार हैं? तो यहाँ पर जो है तीनों घटनाएँ यानी कंडक्शन, कन्वेक्शन एंड रेडिएशन, इसलिए उसका उत्तर हो जाएगा सी। ये तीनों ही घटनाएँ जो है मिलकर गर्म को गर्म और ठंडे को ठंडा रखने का उसमें काम करती हैं। मानव शरीर में कौन सी ऐसी ग्रंथि है जो एक्सटर्नल ग्लैंड और इंटरनल ग्लैंड दोनों ही तरह की काम करती है? तो ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, पैनक्रियाज, अग्नाशय जो है बाह्य ग्रंथि और आंतरिक ग्रंथि दोनों ही तरीके से कार्य करती है। अब हमारे सामने एक अच्छा क्वेश्चन ये आया हुआ है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ में कैल्शियम विद्यमान है? तो बहुत लोग जो है इसमें टैल्क से कंफ्यूज हो रहे थे। तो इसमें टैल्क जो होता है वो हाइड्रेटेड मैग्नीशियम सिलिकेट होता है और चाइना क्ले जो है A L two S I two O five होता है। जिप्सम का अगर आपने फार्मूला पढ़ा होगा तो जिप्सम ही जो है, जिप्सम का फार्मूला होता है C S O four into two H T O, तो जिप्सम में जो है कैल्शियम पाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा जो है सुमेलित नहीं है ये बताना है हमको। तो एक एक करके आप देखिए अगर जो है तो जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया होता है ये क्या होता है? ये एंटासिड होता है। लिथियम बाइकार्बोनेट, इससे गठिया या रूमेटाइटिस का इलाज किया जाता है। सिल्वर आयोडाइड ये आर्टिफिशियल रेन कराने में काम आता है। लेकिन जो सिल्वर ब्रोमाइड है इससे कृत्रिम प्रकाश संश्लेषण नहीं होता है, बल्कि जो सिल्वर ब्रोमाइड है ये फोटोग्राफी में जो है इस्तेमाल किए जाने वाला पदार्थ है। तुलसी के पौधे का औषधीय महत्व किन किन जो है कारण होता है? तो उसमें जो फिनॉल और फ्लेवोनाइड्स पाए जाते हैं उसके कारण ही तुलसी के पौधे में बहुत सारे औषधीय गुण होते हैं, उससे कई सारी दवाइयाँ बनती हैं। अब इकोसिस्टम की हम बात करेंगे तो इकोसिस्टम में हम इसमें चार कथन दिए हुए हैं। तो सीधे-सीधे हम बात करते हैं कौन सा कथन सत्य है। तो जो उत्पादक होते हैं यानी जो प्रोड्यूसर होते हैं, प्रोड्यूसर कौन से होते हैं? ग्रीन प्लांट्स होते हैं, एल्गी होते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी होते हैं।
ये जो है प्राइमरी कंज्यूमर से अधिक होते हैं। यानी यहाँ पर जो है नंबर्स की बात की जा रही है, ना कि बायोमास या किसी अन्य चीज़ की। तो प्राइमरी कंज्यूमर्स से ज़्यादा जो है संख्या उत्पादक प्रोड्यूसर की होती है। आगे चलते हैं, अगला आया है यूट्रोफिकेशन। ये आपने जो है इन्वायरमेंट पढ़ा होगा, इस पेपर में इन्वायरमेंट और इकोलॉजी उससे संबंधित बहुत ज़्यादा प्रश्न आए हैं और जो पूरी तरह से जैसे यूपीएससी का पैटर्न फॉलो करने की कोशिश की गई है। हालांकि फैक्ट सीट अभी भी इसमें ज़्यादा है, फैक्ट बेस्ड ही सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं ज़्यादातर। तो यूट्रोफिकेशन क्या होता है? यूट्रोफिकेशन किसी वाटर बॉडी में जब न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा मात्रा में घुल जाता है तो वहाँ पर क्या होता है, आपने देखा होगा पॉन्ड्स में जो है जलकुंभी उग जाती है, उस पर तरह तरह के जो है सतह पर जो है पौधे उग जाते हैं। तो इस यूट्रोफिकेशन के कारण जो है जब ज़्यादा सारे जो है पौधे किसी वाटर बॉडी में आ जाते हैं तो उसमें क्या होता है, जो डिजॉल्व ऑक्सीजन होती है, घुलित ऑक्सीजन, उसकी कमी आने लगती है। तो अगर इस तरह से देखा जाए तो इसमें दोनों ही कथन जो है सही हैं कि घुलित ऑक्सीजन को कम कर देता है और उसमें जो है न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं। अब the environment modified by human activities, इसका जो है स्पेशल या साइंटिफिक नाम क्या है, एंथ्रोपोजेनिक इन्वायरमेंट। हो सकता है आपके लिए नया हो, ना पढ़ा हो आपने, तो एंथ्रोपोजेनिक एनवायरनमेंट जो है ये मानव द्वारा विकसित एनवायरनमेंट को कहा जाता है। अगला प्रश्न, इसमें कौन सा कथन सत्य नहीं? तो इसमें पहला कथन आप देखिए, भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाति विविधता में वृद्धि होती है। ये बिल्कुल उल्टा दिया हुआ है, बल्कि होता क्या है कि ध्रुवों से अगर जो है भूमध्य रेखा की ओर आते हैं तो जैव विविधता में वृद्धि होती है, क्योंकि ध्रुवों पर जो है केवल स्पेशलाइज्ड प्लांट या स्पीसीज ही उग पाती हैं, क्योंकि वहाँ पर ठंडक होती है। जैसे जैसे ऊपर बढ़ेंगे ठंड बढ़ती जाती है, सूर्य के प्रकाश की अवधि कम होती जाती है और जो है ऊंचाई होने के कारण जो है परिस्थितियां ऐसी बदलती हैं कि स्पीसीज जो है वहाँ पर कम होने लगती हैं लगातार। तो इसका पहला कथन जो है ये सत्य नहीं है। अब इसमें से वायु प्रदूषण के लिए सूचक जो है, तो ये पहले भी क्वेश्चन आ चुका है पीसीएस में, लाइकेन। लाइकेन जो होता है वायु प्रदूषण के सूचक के रूप में काम करते हैं। अगला आप देखते हैं कि कौन किससे संबंधित है, तो डीसैलिनाइजेशन जो है क्या किया जाता है, सी वाटर किया जाता है, आरओ सिस्टम या रिवर्स ऑस्मोसिस, ये पीने के लिए जो पानी। उसके बाद डीनेचुरेशन, तो प्रोटीन का डीनेचुरेशन होता है अगर उसको बहुत ज़्यादा हीट कर दिया जाए। लेकिन पॉस्चराइजेशन ये चाय से संबंधित नहीं है। पॉस्चराइजेशन जो है किसी भी पदार्थ को संरक्षित करने के लिए, विशेषकर खाद्य पदार्थों को जो है पहले हाई टेम्परेचर पे ले जाके लो टेम्परेचर पे लाते हैं, जिससे जो है उसमें किसी भी तरह की बैक्टीरिया वगैरह जो है ना पनपने पाएँ। इनमें से कौन सा एक हर्बिसाइड है यानी शाकनाशी है? तो इसमें से जो है सोडियम क्लोरेट, सोडियम क्लोरेट जो है एक शाकनाशी या हर्बिसाइड की तरह कार्य करता है। गैस जो धान के खेत से उत्सर्जित होती है तथा भूमि के तापमान यानी ग्लोबल वार्मिंग में जो है वृद्धि करने में मदद करती है, तो कौन सी गैस जो है? मीथेन, मीथेन गैस जो है। अगला प्रश्न देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय कहाँ पर है? इजी क्वेश्चन है, गुरुग्राम में है। अगला, 100% सौर ऊर्जा पर चलने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? दीव है। अगला प्रश्न देखते हैं, अब इसको हमको जो है क्रमबद्ध रूप से लगाना है। तो सबसे पहले जो है हम देखते हैं, तो इनका क्रम देखने के लिए हमको इनके ईयर भी पता होने चाहिए। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब आया था? ये 1972 में आया था। जैव विविधता अधिनियम सबसे लेटेस्ट है, ये 2002 का है। उसके बाद हम बात करते हैं प्रोजेक्ट टाइगर, तो प्रोजेक्ट टाइगर जो है 1973 में आया था और प्रोजेक्ट एलिफेंट जो है उन्नीस सौ बानवे में जो है ये लॉन्च हुआ था। तो इस तरह से जो है आप इसका सही क्रम लगा सकते हैं। तो सही क्रम क्या हो जाएगा? बी इसका सही क्रम हो जाएगा। अगला प्रश्न, एक पर्यावरणीय कुजनेट वक्र, ये पर्यावरण क्षति और प्रतिव्यक्ति जीडीपी, मतलब जीडीपी में अगर लगातार वृद्धि हो रही है तो उससे पर्यावरण की किस तरह से क्षति हो रही है, इसके संबंध में जो है ये संबंध को दर्शाता है। तो ये वक्र कैसा होता है? तो इस वक्र का शेप होता है इन्वर्टेड यू, यानी उल्टे यू के आकार का होता है। आगे देखते हैं, स्वेज नहर क्षेत्र में उत्तर से दक्षिण की दिशा की ओर पड़ने वाले झीलों का सही क्रम क्या है? तो इसमें सही क्रम हमको बताना है। इसका डी ऑप्शन सही है, lake Manzala, lake Timsah, great bear lake और लिटिल बिटर लेक। ये जो है इसका उत्तर दिशा से दक्षिण दिशा की ओर जो है सही क्रम है। टेलीग्राफिक पठार किसका हिस्सा है? बहुत आसान क्वेश्चन है, नॉर्थ अटलांटिक रिज, क्योंकि ये सब जो है क्वेश्चंस कॉमन है, पूछे भी जा चुके हैं पहले। आगे देखते हैं, ये विभिन्न उष्णकटिबंधीय चक्रवात हैं और उनके संबंधित देश हैं, तो इसका हमको मिलान करना है इसमें। तो इसमें सही उत्तर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। किस तरह से हो जाएगा उसको हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले विली विली की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया, टैफू जापान में आता है, बगुइयो ये यूएस फिलीपींस का है, और हरिकेन आप लगातार सुनते रहते होंगे, यूएसए में आने वाला जो है उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक नगर साइबेरिया पारी रेलमार्ग यानी ट्रांस साइबेरियन रेल रूट पर स्थित नहीं है? तो इसमें से सही ऑप्शन क्या है इसका? सोची। सोची जो है ये ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग पर स्थित नहीं। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? पवन और देश दिए गए हैं, तो संताना ये कैलिफोर्निया का है, हबूब सूडान, यामो जापान, मिस्ट्रल आप जानते हैं ये ऑस्ट्रेलिया संबंधित नहीं है, ये फ्रांस की जो है हवाएं हैं जो भूमध्य सागर की ओर जो है फ्रांस से चलती। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 46। इसमें भारत के प्रमुख जो है कोयला क्षेत्र और वो किन नदी बेसिन में या नदी घाटियों में स्थिति है उनकी है। तो सबसे पहले हम देखते हैं तालचेर की बात करें तो ये तो महानगर घाटी में है, फिर कर्णपुरा जो है दामोदर घाटी में है, सिंगरौली कोयला क्षेत्र सोन नदी बेसिन में है और सिंगरेनी जो इससे मिलता जुलता है ये गोदावरी घाटी में स्थित है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सी एक चोटी भारत में स्थित नहीं है? तो इसमें से जो है गुरला मानधाता ये जो चोटी है ये भारत में स्थित नहीं है, जो चीन द्वारा जो है ऑक्यूपाइड तिब्बत है उसमें जो है ये स्थित है। बाकी सारी चोटियां भारत में आती हैं। भारत के उत्तर पश्चिम मैदान में पश्चिमी विक्षोभ से जाड़े में जो होती है वर्षा उसकी मात्रा क्रमशः किस दिशा में कम होती है? तो उसकी मात्रा जो है पश्चिम से पूर्व की ओर बढ़ने पर जो है कम होती जाती है, यानी डिक्रीज होती रहती है। फिर निम्नलिखित में से किस नदी के ऊपरी मार्ग में तो मीठा जल बहता है परंतु निचले भाग में खारे जल का प्रवाह होता है? तो बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है जो है इस तरह के क्वेश्चन। लूनी नदी, लूनी नदी जब शुरुआत में निकलती है तो उसका नाम कुछ और होता है, वहाँ पर वो मीठे पानी की नदी होती है, लेकिन जब वो कच्छ के रन के पास पहुँचती है वहाँ पर जो है वो लवणीय नदी या जो है उसका जो है वाटर जो है सैलाइन हो जाता है और वो कच्छ के रन में ही विलुप्त हो जाती है, वो किसी भी जो है सागर से जाकर नहीं मिलती। तो इसका सही उत्तर लूनी हो जाएगा। मोरी बंद डेल्टा आपने हो सकता है जरूर पढ़ा हो, ये बंगाल डेल्टा से संबंधित है, तो ये उसका जो है एक उप विभाग है। अब अगला प्रश्न यूपी से तो वैसे प्रश्न बहुत कम आए हैं, लेकिन एक प्रश्न ये आपको यूपी समझ लीजिए या इकोनॉमिक्स के लिए, उत्तर प्रदेश में गन्ना तथा चीनी का उत्पादन इंपॉर्टेंट है। गन्ना तथा चीनी का उत्पादन महाराष्ट्र से अधिक है परंतु उत्पादकता कम है। तो हो सकता है कुछ लोग ये समझे कि वह चीनी उत्पादन में महाराष्ट्र जो है फर्स्ट है। तो मैं आपको बता दूं कि जो है इकोनॉमिक्स टाइम्स में डेट भी आप नोट कर लीजिए, 1 जुलाई 2019 को ये निकला हुआ है कि जो चीनी की उत्पादन है उसमें भी यूपी नंबर वन है। तो गन्ना और चीनी में उत्पादन में तो यूपी नंबर वन है, लेकिन अगर प्रोडक्टिविटी की बात की जाए तो वहाँ पर जो है ये महाराष्ट्र से उत्पादकता यूपी की कम है। इसलिए पहला क्वेश्चन, पहला कथन जो है हमारा सही हो गया। फिर दूसरा कारण क्या है, महाराष्ट्र में अधिकांश चीनी मिलें सहकारी क्षेत्र में है, यानी कोऑपरेटिव सेक्टर में है, तो ये भी कथन सही, लेकिन इसमें कथन कारण में कोई भी आपस में संबंध नहीं है, एक दूसरे का एक्सप्लेनेशन या व्याख्या नहीं है, इसलिए इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तूफान और हरिकेन के नाम है जो विशेषकर अभी जल्दी ही अगस्त सितंबर में आए हैं और उनसे सर्वाधिक प्रभावित होने वाले देश कौन से हैं ये हमको बताना है। तो इसका सही उत्तर जो है बी है। कैसे? डोरियन जो है ये बहामास में आया था, हेजीबीस ये जापान में आया था, लेकिमा जो है ये चाइना में आया था और मिटाग ये जेजू दक्षिण कोरिया में मतलब सबसे ज़्यादा जो है वहाँ क्षति पहुंचाई थी। अगर आने की बात करेंगे तो आप मिटाग को सर्च करेंगे तो ये जो है आपको चाइना भी दिखाएगा, लेकिन यहाँ पर पूछा सर्वाधिक क्षति यानी सर्वाधिक प्रभावित देश तो उससे जो है दक्षिण कोरिया रहा है। अगला बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर से रिलेटेड है। यूज ऑफ पॉलिश्ड राइस यानी जो है पॉलिश किए हुए चावल के उपयोग से क्या हो जाता है, बेरी बेरी डिजीज हो जाती है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं cod liver oil, cod liver oil किसका प्रमुख स्रोत होता है? विटामिन ए का प्रमुख स्रोत होता है। और विटामिन बी टू जो होता है ये अंडे में, डेयरी प्रोडक्ट में ये इसका जो है वो रिच सोर्स होता है। लेकिन कॉड लीवर ऑयल जो होता है ये विटामिन ए के लिए जो है, क्योंकि जिन लोगों की दृष्टि कमज़ोर होती है या आंखों की समस्या होती है तो डॉक्टर उनको जो है कॉड लीवर ऑयल की जो है गोलियां आती हैं उसको खाने की सलाह देते हैं। आगे चलते हैं, अधिकांश विटामिन मानव शरीर में संश्लेषित नहीं किए जाते हैं, बिल्कुल सही है, क्योंकि इसीलिए हमको विटामिन जो है बाहर से लेना पड़ता है। कुछ विटामिन ऐसे हैं जो आंतों के बैक्टीरिया द्वारा जो है हमारे शरीर में बनाए जाते हैं, लेकिन अधिकांश जो है संश्लेषित नहीं होते हैं, बिल्कुल सही कथन है। मानव अंग केवल अनिवार्य सूक्ष्म पोषकों का ही संश्लेषण करते हैं, ये कथन गलत है, क्योंकि मानव अंग जो है इसेंशियल माइक्रोन्यूट्रिएंट्स या मैक्रोन्यूट्रिएंट्स जो है इनका फॉर्मेशन नहीं करते हैं। तो इस तरह से इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सी। ए सही है परंतु आर गलत है। अब ये दो सूचियां दी हुई हैं, कुछ जो है पदार्थ दिए हुए हैं, उसके बाद उन, उनसे जो है उनका सुमेलन करना है। तो एक एक को हम देखते हैं। सबसे आसान नाइट्रोसेलुलोज, आप जानते हैं ये एक जो है विस्फोटक है। जिंक फास्फाइड क्या है, ये रोडेंट नासी जैसे जो है जो भी चूहे हैं या उस तरह के जितने भी रोडेंट्स हैं उनको उनके लिए मारने के लिए यूज होता है।
टैक्सॉल क्या है? ये जब कीमोथेरेपी होती है कैंसर के लिए तो एक तरह की ये ड्रग है, यानी ये कैंसर रोधी दवा है। और केवलार क्या है? ये जो है एक आर्टिफिशियल संश्लेषित रेशा है, फाइबर है। तो इस तरह से जो है इसका ऑप्शन जो है क्या सही हो जाएगा? बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे निम्नलिखित में से किसी वस्तु के नमूने के हवा में खुला रखने पर कुछ समय पश्चात वो गायब हो जाता है, जैसे कि कपूर, नेफ्थलीन या शुष्क बर्फ। तो ये घटना क्या कहलाती है? बहुत इजी क्वेश्चन है, सब मिली सबमिलिशन या जो है ऊर्ध्वपातन की ये घटना कहलाती है। प्रकाश ऊर्जा का ऑप्टिकल फाइबर में संरक्षण क्यों होता है? टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन से, यानी पूर्ण आंतरिक परावर्तन। आगे चलते हैं, एंजाइम के संबंध में जो है कौन से कथन सही हैं ये हमको बताने हैं। तो ये जैव उत्प्रेरक होते हैं, दे आर बायो कैटलिस्ट, बिल्कुल सही है। दूसरा कथन क्या है? वे शरीर में उसी स्थान पर अपना कार्य करते हैं जहां पर वे उत्पादित होते हैं। तो आपने पढ़ा होगा जो है कि एंजाइम स्पेसिफिक साइट्स जो होती हैं, एंजाइम वहीं पर वर्क करते हैं। तो एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। अब बात करते हैं एक जो है बिल्कुल ऐसा क्वेश्चन जो है जो हो सकता है जो आपने कभी ध्यान ना दिया हो, पढ़ा ना हो। तो माँ का दुग्ध नवजात को लगभग संपूर्ण आहार प्रदान करता है, लेकिन इनमें से किस चीज़ का अभाव हो? तो इसमें कुछ डाउट्स भी हो सकते हैं, लेकिन मेरे अनुसार जो है इसका ऑप्शन जो है आयरन जो है है। आयरन जो है नए जो माँ बनती है उनमें जो है उनके दुग्ध में या ब्रेस्ट मिल्क में नहीं पाया जाता है। अब एक क्वेश्चन और जो है, इन सभी पदार्थों का पहली बार जो है आर्टिफिशियल सिंथेसिस प्रयोगशाला में कब की गई, उसके क्रम में इनको लगाना है। तो मैंने कुछ चीज़ों को जो है इसमें देखा था। फुलरीन, फुलरीन जो है ये 1985 में जो है सिंथेसाइज किया गया था। उसके बाद अगर ग्रेफीन की बात करें तो ग्रेफीन जो है बिल्कुल नया है, क्योंकि ये कार्बन का जो है थ्री डी अणु है। केवलार 1964 ये भी आर्टिफिशियल फाइबर है। और ब्लैक गोल्ड के संबंध में थोड़ा डाउट है, क्योंकि सामान्यतः हम लोग काला सोना किसे कहते हैं, पेट्रोलियम पदार्थों को कहते हैं या कोयले को भी कहा जाता है। तो यहाँ पर जो है अब किस स्पेसिफिक टर्म सेंस में इसकी बात की गई है, तो इस तरह से जो है इसमें इन क्रम के आधार पर बी या डी में से जो है कोई ऑप्शन सही हो जाता है। इसके बारे में और जानकारी करके आपको जो है बताया जाएगा। बिब्लियोमेट्री क्या है, तो ये पुस्तकालय से संबंधित है और विशेषकर जो है जो पुस्तकालयों का नेटवर्क होता है उसमें कोई भी चीज़ ढूंढनी होती है, उसका जो डाटा होता है उसके लिए जो है बिब्लियोमेट्री यानी फंक्शन ऑफ लाइब्रेरी नेट। यहाँ पर अगर देखा जाए तो बहुत माइनर अंतर है ए और डी में। लाइब्रेरी सर्विसेज एक नज़र में ये भी सही लगता है, लेकिन मेरे हिसाब से ज़्यादा अप्रोप्रिएट जो है बिब्लियोमेट्री टर्म जो है फंक्शन ऑफ लाइब्रेरी नेटवर्क है, क्योंकि ये ज़्यादातर जो है ऑनलाइन यूज़ किए जाने वाला टर्म है। अगला, एल्बिडो किससे संबंधित है? तो आप एल्बिडो के बारे में जानते हैं कि ऊर्जा या प्रकाश के माध्यम से जो ऊर्जा होती है, यहाँ पर विशेषकर उसी की बात करते हैं। मान लीजिए पृथ्वी पर आती है तो पृथ्वी द्वारा जो है उसका अधिकांश भाग जो है परावर्तित कर दिया जाता है वापस। तो कौन कितना ज़्यादा परावर्तित करता है उसकी क्षमता ही जो है एल्बिडो कहलाती है। यानी आपतित प्रकाश जो आप पड़ा और जो परावर्तित हो गया, इनका रेशियो जो होता है वो एल्बिडो पावर कहलाता है। और जो सतह जितना ज़्यादा जो है प्रकाश वापस कर देती है वो जो है उसकी एल्बिडो पावर जो है ज़्यादा हो जाती है और ज़्यादा चमकीला दिखता है। तो अगर यहाँ पर इस तरह से देखा जाए तो वापसी की शक्ति यानी रिफ्लेक्टिंग पावर जो है एल्बिडो के लिए ज़्यादा सटीक है। हालांकि एब्जॉर्बिंग पावर भी यहाँ पर लिखा है, क्योंकि ऊर्जा आ रही है प्रकाश के फॉर्म में आ रही है, उसको एब्जॉर्ब किया जा रहा है एब्जॉर्ब, लेकिन यहाँ पर रेशियो जो है एब्जॉर्प्शन और रिफ्लेक्शन का होता है, तो यहाँ पर जो है रिफ्लेक्टिंग पावर जो है ज़्यादा सटीक हो रहा है। का, गहरी कार्बन वेधशाला के संबंध में कौन से कथन इसमें से सही हैं? तो ये वैश्विक अनुसंधान कार्यक्रम पृथ्वी पर कार्बन की भूमिका को आगे बढ़ाने के लिए है। करीब 120 जो है वैज्ञानिकों की एक बहुत बड़ी टीम है जो कार्बन कहाँ पर किस तरह से पृथ्वी पर उत्सर्जित हो रहा है और उसके बारे में सारा अध्ययन किया जा रहा है। यह गहरी माइक्रोबियल पारिस्थितिकी तंत्र के क्षेत्रीय अवलोकन के लिए है। इसके अलावा भी इसके बहुत सारे फंक्शन हैं। तो इस तरह से इसका ऑप्शन ए और दो दोनों ही यहाँ पर सही हैं। आप आप यहाँ पर देख सकते हैं सारे प्रोटोकॉल दिए हुए, सम्मेलन दिए हुए, सब जो है जलवायु परिवर्तन और ओजोन इनसे संबंधित हैं। इसमें एक सबसे आखिरी ऑप्शन है क्योटो प्रोटोकॉल। तो क्योटो प्रोटोकॉल आप जानते हैं कि ये जो है जलवायु परिवर्तन विशेषकर जो है ओजोन लेयर के संरक्षण के बारे में या ग्रीन हाउस गैसेज कह लें तो ग्रीन हाउस गैसेज के उत्सर्जन को रोकने के लिए ये प्रोटोकॉल था जो सबसे पहले लाया गया था उन्नीस सौ बानवे में और 16 फरवरी 2005 को जो है ये लागू हो पाया था। तो यहाँ पर जल संरक्षण जो लिखा है वो गलत है, इसलिए जो है इसका डी ऑप्शन ही सही हो जाएगा। अगला प्रश्न थोड़ा सा जो है ये भी डाउटफुल प्रश्न है, इसके बारे में मैंने उसे जितना मैं रिसर्च कर पाया उसके आधार पर जो है मैं ये कह सकता हूँ कि यहाँ पर लिखा है उष्णकटिबंधीय देशों में तितलियों की प्रजातियां सर्वाधिक पाई जाती हैं, यानी ट्रॉपिक्स में जो है सबसे ज़्यादा पाई जाती हैं, इसमें कोई डाउट नहीं, ये सही है। नीचे एक कारण दिया है तितलियां कम तापमान में नहीं रह सकती हैं, तो ये जो है कारण सही नहीं है, क्योंकि तितलियां जो है ध्रुवीय क्षेत्रों में भी पाई जाती हैं, कोल्ड ब्लडेड वो होती ही हैं, अपना जो है शरीर का तापमान जो है मौसम के आधार बदलने की उनके अंदर क्षमता होती है। तो कथन सही है, कारण इसमें गलत है। आगे आयोग क्या उत्तर देता है इसके बारे में हम लोग आगे देखेंगे। एक इकोसिस्टम में जो पोषण स्तर होता है यानी ट्रॉफिक लेवल होता है, वो दूसरे पोषी स्तर से स्थानांतरण ऊर्जा की मात्रा का क्या उसमें होता है। तो मैंने इसको पढ़ाया भी आपने कि जो ऊर्जा का लेवल है लगातार जो है वो हर केवल 10% जो है ऊपर ट्रांसमिट होता है हर बार जो है। तो इसको जो है 10% का नियम भी कहते हैं जो लिंडमान द्वारा प्रतिपादित किया गया था। तो लगातार जो है एक स्तर से दूसरे स्तर पर जो पोषण स्तर पर ऊर्जा जाती है वो घटती जाती है। कौन सा जैविक नाइट्रोजन निर्धारण से संबंधित है? तो इसमें जो है जैविक नाइट्रोजन जो है ब्लू ग्रीन एल्गी जैसे एनामिना नास्टॉक वगैरह है, तो ये जो है एक बैक्टीरिया ही होते हैं, लेकिन इनको ब्लू ग्रीन एल्गी भी कहा जाता है क्योंकि ये पौधों की श्रेणी में आते हैं। तो उन, वो जो है जैविक निर्धारण करते हैं नाइट्रोजन का। आगे स्मॉग, स्मॉग जो है ये कैसे बनता है? तो ये जो है ओजोन से रिएक्शन होता है किसका? नाइट्रोजन का, और साथ में ही जो है नाइट्रोजन ऑक्साइड होता है पर्टिकुलरली बात करें, और उसके बाद जो है इसमें पैन यानी पर स्टाइल नाइट्रेट, तो इस ये तीनों मिलके, तो इस तरह से यहाँ पर दो चीज़ें तो आपको दी हुई हैं, ओजोन तथा नाइट्रोजन। तो इस तरह से यहाँ पर जो है नाइट्रोजन बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो। ग्लोबल 500 जो पुरस्कार है ये यूएनईपी के द्वारा जो है दिया जाता है और ये जो है पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है। आगे देखते हैं ब्लैक होल क्या है। तो जब कोई तारे की मृत्यु हो जाती है यानी अ कोलैप्स्ड स्टार, वही जो है इतना डेंस एरिया बन जाता है वहाँ पर जो है कि गुरुत्वाकर्षण भी जो है वह हाई बहुत हो जाता है। तो ये स्थिति जो है एक कोलैप्स स्टार वही ब्लैक होल बन जाता है। भारत में सबसे अधिक जैव विविधता संपन्न क्षेत्र कौन सा है? तो इसमें से सही उत्तर क्या है? वेस्टर्न घाट्स या पश्चिमी घाट, ये सबसे ज़्यादा जो है बायोडाइवर्सिटी वाला जो है भारत में रीजन है। अगला, भारत में सतत विकास लक्ष्यों के कार्यान्वयन के लिए एक नोडल संस्था इनमें से कौन सा है? नीति आयोग। नीति आयोग ही जो है ये एसडीजी सूचकांक है, भारत के राज्यों के लिए जारी भी करता है और उसके जो है अनुपालन के लिए जो एक यहाँ पर नोडल एजेंसी की तरह काम कर रहा है। ये सारी समितियां दी हुई हैं, इनका जो है कालानुक्रम के अनुसार जो है आपको लगाना है। तो इसमें बी ऑप्शन सही है, यानी एस एस कोहली समिति, उसके बाद आबिद समिति, उससे पहले, उसके बाद जो है नायक समिति और फिर कार्य समिति। तो जो है इसका ये सही उत्तर है। कुछ समितियों में जो है थोड़ा कंफ्यूजन है उसकी डेट्स को भी लेके जो है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, ये भी जो है इसमें सुमेलन करना है। तो एक एक को पहले हम इसमें देखते हैं। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन जिसको एनआरएचएम कहते हैं, आप अच्छी तरह से जानते हैं, ये 2005 में लागू हुआ था।
उसके बाद अगर हम बात करें तो राष्ट्रीय कुष्ठ निवारण कार्यक्रम ये भारत में 1975 में स्टार्ट किया गया। समन्वित बाल विकास योजना ये उन्नीस सौ चौरासी में, और अंधापन नियंत्रण हेतु राष्ट्रीय कार्यक्रम ये 1976 में। इस तरह से जो है इसका सी ऑप्शन जो है यहाँ पर 107 नंबर क्वेश्चन का सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, तो इसमें जो है अभी हाल ही में भारत में महिलाओं की श्रम की भागीदारी की दर में तेजी से गिरावट आई है। कारण इसका क्या है बताया गया है, पारिवारिक आय में सुधार और शिक्षा में वृद्धि के कारण इस श्रम की भागीदारी में गिरावट आई तथा जो है अब इसमें हमको बताना है, तो इसमें सही है ए और बी दोनों ही सही है, यानी कथन और कारण दोनों ही सही है और उसकी व्याख्या भी सही है। अगला प्रश्न इसमें हम देखते हैं, ये कुछ जो है वेजिटेशन के प्रकार दिए हुए वनस्पतियां जो है, और इनका हमको सुमेलन करना है। थोड़ा सा जो है देखने में क्वेश्चन टफ जरूर लग रहा है, लेकिन इसको हम लोग देखते हैं तो एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं माक्वी की। माक्वी जो है ये भूमध्य सागर के तटीय क्षेत्र में, फिर फिम्बस टाइप ऑफ वेजिटेशन जो है ये दक्षिण अफ्रीका में, सी का वन हो जाएगा, चैपरल जो है कैलिफोर्निया में, और मैटोरेल ये चिली में। आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अब ये देश और राजधानियां सब मिडिल ईस्ट के देश हैं इसमें जो है, तो इसका सही क्रम क्या है ये हमको देखना है। तो ये सभी सुमेलित हैं। कैसे? उज्बेकिस्तान की ताशकंद, तजाकिस्तान की दुशांबे, किर्गिस्तान की बिश्केक और तुर्कमेनिस्तान की अश्गाबात। तो ये जो है जो जिसके सामने लिखा है वही सही है, यानी ऑप्शन ए सही था। अब प्राकृतिक वनस्पति और उसका जो क्षेत्र है हम उसको देखते हैं, उसमें क्या सही है। तो सबसे पहले हम देखते हैं क्या ईपीफाइट्स। ईपीफाइट्स कैसे होते हैं? ये इक्विटोरियल होते हैं, भूमध्य रेखीय होते हैं। फिर बबूल, ये सहारा टाइप ऑफ वेजिटेशन क्योंकि शुष्क में उसमें पाए जाते हैं। बायोबॉब, ये सी का फोर हो जाएगा, ये सवाना में, और देवदार जो है ये भूमध्य सागरी जो है जलवायु में होते हैं। आगे चलते हैं, ये जनजातियां हैं और इस उनके स्थान है, इसमें कौन सा सुमेलित हमको नहीं है ये बताना है। तो साफ साफ आप देख सकते हैं किर्गीज जो है ये सूडान की नहीं है, ये कहाँ की जनजाति है? विशेषकर जो किर्गिस्तान है वो, वो नेटिव वहीं पर रहते हैं इसके जो है, और मिडिल ईस्ट की जो और कंट्रीज़ हैं वहाँ भी जो है ये पाए जाते हैं, तो मध्य में कहा जा सकता है। फिर अगला जो है क्वेश्चन क्या है, 120 नंबर हम देख लेते हैं। हिंद महासागर की कई बड़ी शक्तियों का सैन्य अड्डा बन गया है, क्योंकि यहाँ पर जितनी भी विश्व की बड़ी ताकतें सब चाहते हैं कि यहाँ पर जो है उनके सैनिक अड्डे स्थापित हो जाएं। कोई श्रीलंका से समझौता कर रहा है, कोई ईरान से कर रहा है, कोई पाकिस्तान को अपने तरफ घसीट रहा है, कोई नेपाल को भी जो है ले रहा है।
तो इस तरह से हिंद महासागर के निकटवर्ती देशों को बहुत भौगोलिक राजनीतिक लाभ है। तो इस पर कारण स्पष्ट है क्योंकि यहाँ पर जो है भौगोलिक और राजनीतिक दोनों ही लाभ है। तो ए और बी मतलब कथन और कारण उसमें दोनों सही थे, व्याख्या भी सही थी। अब जो है ये मध्य भारत की पहाड़ियाँ हैं, इनका पश्चिम से पूर्व की ओर कौन सा क्रम सही होगा? तो सतपुड़ा, महादेव, मैकाल और छोटा नागपुर का पठारिया जो है पहाड़ी, तो इसका बी ऑप्शन जो है यहाँ पर सही हो जाएगा। अब भारत में सर्वाधिक सघनता वाला भूकंपीय क्षेत्र कहाँ पर है? हिमालयन रीजन में है, बिल्कुल सही कथन दिया है। हिमालय में कई अनुदैर्ध्य उत्क्रम क्षेत्र अवस्थित है, ये भी जो सही है। इस तरह से कथन कारण सही है और व्याख्या भी उसकी सही है। <clears throat> मणिपुर की पहाड़ियों से घिरा जो इम्फाल बेसिन है वो एक सुंदर उदाहरण है किसका? सरोवरीय मैदान का, यानी लैकुस्ट्राइन प्लेन है वो जो है झीलों के मैदान में जो विकसित होते हैं उनके लिए जो है ये टर्म यूज होता है सरोवरीय मैदान। आगे निम्नलिखित में से कौन सा अपने भ्रंश घाटी प्रवाह के लिए प्रसिद्ध है? तो दामोदर नदी जो है ये अपने भ्रंश घाटी प्रवाह के लिए प्रसिद्ध है। इन सभी में इसका ऑप्शन यही हो जाएगा। किस प्राकृतिक प्रदेश को बड़े शिकारों की भूमि के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर क्या है? उष्णकटिबंधीय सवाना प्रदेश या इंग्लिश में ट्रॉपिकल सवाना रीजन। अगला प्रश्न, मुख्य हिमालय की परतदार चट्टानें जीवाश्महीन है, सही है बिल्कुल। लघु हिमालय की परतदार चट्टानों में समुद्री जीव जंतुओं के जीवाश्म मिलते हैं, ये भी कथन सही है। बाह्य हिमालय या शिवालिक हिमालय में मानव सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं। तो इस तरह से वन टू थ्री ये तीनों ही कथन जो है यहाँ पर सही। तो दोस्तों इस तरह से प्रशांत सर का वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो उसको देख लीजिए, क्योंकि बाकी क्वेश्चन उसमें कवर किए गए हैं और जो क्वेश्चन बचे थे वो मैंने जो है इसमें कवर कर दिए हैं। अब आप मिलान कर लीजिए जो है, कुछ क्वेश्चन हालांकि अभी भी डाउटफुल हैं जिसमें मैंने आपको बीच में बताया भी है, तो आप अपनी राय ज़रूर दीजिएगा और रिसर्च जारी रहेगी, क्योंकि क्वेश्चंस का स्तर पहली बार लगा कि जो है हाँ यूपी पीसीएस जिस तरह से बात की जा रही थी कि यूपीएससी के पैटर्न पर चल पड़ा है। हालांकि एक चीज़ आपने ज़रूर देखी होगी इस पूरे पेपर में कि फैक्ट्स की भरमार थी और उसी फैक्ट को जो है टफ तरीके से, यानी जोड़े बनाने में कौन सा विकल्प गलत है इनमें से, तो एक ही क्वेश्चन में चार चार फैक्ट को डाल दिया गया था, तो ज़्यादातर फैक्ट ही थे। इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन भी अच्छे थे, आपने देखा होगा जो है। तो अब इसको जो है कुछ दिन बाद जो है इसका फिर से रिव्यू करेंगे। आज के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।